ओलेट फ्रेंड्स तो विलकम बैक आई होग आपका जो है प्रोजेक्ट यहां तक चल रहा है हमने अब लास्ट वीडियो में हमने काफी कुछ देख लिया था अपने जैंगोरस फ्रेमवर्क में तो हमारे टूटोरिल अगर हम ध्यान से देखें तो वन टू थ्री फाइव सि टिटेटा क्या है उस सीरळाइजड डेटा के अंदर एक और सीरलाइजड डेटा डालना है यानि कि आप समझोग करने तो इसको बोलता है नेस्टीड सेलाइजड यह आपको मिलेगा सेलाइजड रिलेशन में और निश्टीड रिलेशन में आप यहां जाके देखोंगे नेस्टे डिलेशन तो इसमें क्या वह लखा देखो एल्बम है एल्बम के अंदर इन्होंने ट्रैक को डिस्प्ले किया हुआ तो यहां पर लिखाता या या यूर लिखाता लिंक लिखता अगर आपको जातो तो देखो स्ट्रीम के अंदर हम अगर लिंक लिख देंगे लिंक लिख देंगे तो हमारे स्ट्रीम के अंदर यहां पर लिंक नाम का एक अट्रिबुट आजाएगा तो अब हमको क्या करने यानि कि album serializer के अंदर track serializer हमको डाल देना है man is equal to true, read is equal to false ऐसा कुछ करके हमको डाल देना है तो एक काम करते हैं ऐसी डाल देते हैं हम लोग देखो watch list हमको बनानी है watch list एक काम करते है watch नाम रखते हैं उस variable का उसको बोलेंगे एक watch list serializer man is equal to true और read only is equal to true, read only हो अब क्या हुआ stream platform के अंदर एक नया attribute बने का watch जिसके अंदर सारी की सारी movies मेरी show हो जानी चाहिए ठीक है थोड़ा सा wait करता हूँ चीजों को reload करते हैं चलते हैं यहां पर फिर सकरते हैं और आप देखो कि यहां पर कुछ भी नहीं आया है तिके watch नाम का variable आया ही नहीं क्यूं क्यूंकि आपका जो model है न मॉडल उसके अंदर जो watch list है और जो stream platform यह दोनों connected नहीं आपस में इनको connect कर दो आप और connect होता है foreign की से आपको पता ही होगा तो देखो पहली बात ने foreign की को read गरना आप लोग सीख लो जब भी ऐसे लिखा foreign की इसका मतलब यह है कि multiple stream platforms के अंदर sorry single stream platform के अंदर multiple watch list होंगी नीचाला single उपर वाला multiple तो single stream platform के अंदर multiple watch list होंगी और जो दोनों relate होंगे किस नाम से बता है related name is equal to कोई भी नाम आप यहां पर दे सकते हूं मैं दे सकता हूं watch या watch के ला कुछ और दे देंगे watch related यह दोनों related हो गए यानि कि watch related नाम का एक variable है related name is equal to यह देने का मतलब यह है कि अब हमारा stream platform और watch list दोनों आपस में relate कर रहे हैं इस नाम से अब आपको फिर से बताता हूं यानि कि आपने stream platform इस पहले इसको रिड़ करना सेखो कि single stream platform के अंदर multiple watch list होंगी जो रिलेट हो रहे हैं watch related नाम के variables है इतना अगर आपको clear हो गया अगर इतना clear हो गया तो मैं आपको इसका जादू दिखाता हूं कित्ती बड़ी अचीज है उसकी जादू के लिए आपको न शेल पर चलना बढ़ेगा python manager भीए शेल ठीक है शेल क्या होता है एक command line interface होता जिसमे हम अपने जैंगो की queries को लिख सकते हैं चीजों को देख सकते हैं ठीक है वह हम लिख सकते हैं अब देखा हूं मैं आपको दिखाता हूं तो from imdb.api नाम का जो मेरा project है उसके अंदर models है उससे आप import कर लो watch list और stream platform ठीक है मैंने इंपोर्ट कर लिए अपने दोनों model imdb नाम का app है imdb.api लिख दिया है मैंने sorry गलती कर दी from imdb.api import.models import कर लो watch list और stream platform मैं कर क्या रहा हूं मैंने imdb.apps से model निकाल दिये दोनों अब मैं काम करता हूं w is equal to watchlist.objects.blog all आपको पता है मैं इससे query करता हूं और w मैंने लिखा तो यह दोखो सारे के सारे मेरे watchlist यहां पर show रहे है न अफ्लेक्टेड यही सारे movies में को show रही है और मैं अगर मैं stream लूँ तो stream platform.objects.all यह भी मेरा show है यह दोखो मेरा show है और यह क्या हो गया दोखो यह भी शोर है नेट्फ्लिक्स प्राइम वीडियो सब कुछ मेरी चीज़े यहां पर show हो रही है यादि कि दोनों चीज़े क्वरित हो रही है अच्छा अगर मैं करूं s.0 इसका मतलब क्या है कि वही जो मेरा series जो मेरे stream platform है उसका जीरोत वाला बंदा दे दो तो वो netflix है बहुत सही अब मैं को पता करना है कि netflix के अंदर कितिनी movies है उसके लिए यह netflix हैने की stream platform और watch list platform relate होना चीज़े और दोनों को मैंने relate ना कर दिया किस नाम से watch related नाम से तो मैं बोलूँगा भई मैं काम करूंगा net is equal to s.0 मैं net नाम के variable में अरे यार क्या हुआ यह चाहिए एक बार करना पड़ेगा मैं net नाम के variable में न एसका जीरोथ element ले लूँगा ले लिए मैंने तो मेरा अगर नेट डिस्प्ले करूं तो नेट डिस्प्ले करूं तो नेट्फिक्स आरे में पास आप मैं मैं वालूँगा net की movies बता दो तो दो दोनों related होई रखें किस नाम से net.watchrelated दोनों related होई रखें तो वाच रिलेटेट के यह दो एक पूरी इसने जैंगो के format में दे दिया अगर मैं लिखो net.watch अंडर्सकोर रिलेटेड फिर.all फिर ऐसे कर दूं तो सारी मुवी दागे अफ्लेक्टेड अंडर दे स्किन और विशाय वाज हेर यह नेट्फिक्स की मूवी से आप इस चीज का मतलब समल्लो पहले से और इसका रीडिंग समल्लो पहली रीडिंग क्या है कि सिंगल स्ट्र और रॉज्पर्म डॉज्ड बाटफॉर्म डॉड्वुत। दालने और वाच के जगह वाच- रिलेटर का इस तेमाल कर लो और इसको सेव कर लो इसको सेव कर लो मैं इसको एगजिट ग्मेराइच अब पायचन मैने जुट पीवर रूट सर्वर करूंगा थोड़ा सवेट करूगा तो मैं देखता हूं किमे क्या चीजे रिलेट हो गई ह क्या मेरा जो stream platform का serializer है उसके अंडर watch list serializer show हो रहा है यानि कि streams के अंदर क्या movies भी particular show हो रही है जो कि related किसी हो रही है watch related से चलते हैं यहाँ पर थोड़ा से reload करता हूँ reload किया बेट के देखो watch related नाम का variable आच चुका है इसके अंदर movies आ चुका है यह movie यह movie यह movie यह Netflix की movie है ठीक है जैसे मैं डालूंगा वन तो वन के Netflix का है तो यह Netflix की movie आ गई मैं .json भी करके डालता हूँ थोड़ा अच्छा format में दिखाता हूँ को यह देखो यह रहा watch related ID is equal to 1 दो ऐसे ID 1 है watch related उन तीन items है और name about और website ठीक है और ऐसा ही हमको सब चीजों का दिख रहा है आपर सब चीज का तो watch related यह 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 ठीक है अच्छा इस variable का नाम मैंने वह रिलेटेट रग दिया था आपको सकते हो watch related API में देखने में अच्छा नहीं लगेगा तो काम करते हैं हम इसको ने watch लिस्ट ही करना पड़ेगा तो चलता हूं मैं यहां पर जाके देखोगे तो आपको यहां पर क्या मिल जाएगा वाच लिस्ट ही मिल जाएगा बिना कि दिक्कत के ठीक है तो आपको दिक्कत की अच्छा काम और बच जाएंगे आपके क्योंकि आपने क्या किया है मॉडलिस में अपना चेंज किया है मॉडलिस को आपने रिलेट किया है वाच लिस्ट की मज़त से आपको दो कमार्ण आपको पते ही रन करने हूं यह पाइथन-manage.py मॉडलिस में माइगरेट करना मनना एर्रस आगे आएंगे इस वीडियो गे लितने तब तक के लिए बाई